Hello friend, welcome to my channel. आज मैं आपको सुंदर से sweater design सिखाने जा रही हूँ। किस तरीके से बनाया जाता है ये मैं आपको बताऊंगी और मैं इसमें बनाने जा रही हूँ और इतनी सी बर्थडे रेडी की है, इसी के ऊपर मैं डिजाइन बना के दिखाऊंगी किस तरीके से बनाई जाती है। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले मैं एक सीधा और एक उल्टा बिन लिया है, फिर उसके बाद एक सीधा, एक उल्टा, दो फंदे, तीन, एक सीधा, एक उल्टा, चार। ये चार फंदे मैंने बुन लिए हैं, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा करके। अब यहाँ पे मैं एक, एक में मैं एक फंदे में मैं फोर फंदे धागा पीछे करूँगी इस तरीके से, एक फंदे में मैं फोर फंदे बढ़ाऊंगी। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार,
Three, four, five,
पाँच, इस तरीके से मैंने फाइव फंदे बढ़ा दिए हैं। अब इसी तरीके से मैं ये देखिए यहाँ पे उल्टा बिना तो यहाँ पे भी उल्टा बिनूंगी और यहाँ पे भी फोर फंदे बिनूंगी।
two,
देखिए एक उल्टा बिन लिया है, फिर एक सीधा, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा,
one, two, three, four, five, six.
फिर एक उल्टा।
Two, three, one, two, three, five, six, seven, eight, nine, one, two, one, two, three, four, one.
इस तरीके से दो इस ये गुच्छे से ये इसमें और इसमें आएंगे। किस किस तरीके से आते हैं वो मैं आपको बताऊंगी, आप ध्यान से देखिए, वीडियो स्किप ना करें। बैक साइड से पूरी रो में उल्टी उल्टी बिन लूँगी। बैक साइड से मेरी कोई डिजाइन नहीं है, बैक साइड से हमें डिजाइन नहीं बनानी है। बैक साइड से जो फंदे मैंने जैसे हैं वैसे ही बिनने, सिर्फ जो बीच में मैंने एक फंदे में फाइव फंदे बढ़ाए थे, इस उल्टे फंदे को बिनने के बाद इस फाइव फंदे को एक कर देना है। इस तरीके से ये फाइव फंदों का एक फंदा कर देना है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से एक कर देना है। मेरे एक गुच्छा सा बन गया है यहाँ पे ये, और पूरी रो इस तरीके से बिन लेनी है। ये देखिए सेकंड रो बिन ली मैंने। अब थर्ड रो में आ गई हूँ। थर्ड रो में भी मैं इसी तरीके एक उल्टा एक सीधा निकाल लूँगी इस तरीके से। ये वाले जो ये यहाँ पे मैंने फंद एक का पांच फंदे बनाए थे, उसी के उल्टे फंदे में नहीं बनाने के बाद सीधा फंदा जो है उस पे मैं फिर एक फंदे में पांच फंदे बढ़ाऊंगी इस तरीके से। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच। इस तरीके से मैं पाँच फंदे बढ़ाऊँगी और जो उल्टा है उसको उल्टा ही बिन लूँगी और ये जो जिस पे बढ़ाए थे उसको सीधा बिन लूँगी इस तरीके से। और यहाँ पे ये उल्टे को उल्टा बिन लूँगी और इसके यहाँ पे ये सीधे मैं फिर एक के पाँच फंदे बढ़ा दूँगी। देखिए one, two, three, four, five.
One, two, three,
इस तरीके से मैंने पाँच फंदे बढ़ा दिए।
one, two,
देखिए एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। फर्स्ट में मैंने एक ही गुच्छा बनाया था, अभी सेकंड में मैंने एक इधर पे और एक इधर पे दो गुच्छे बना लिए हैं।
one, two, three,
अब इस तरीके से मैं इसको पूरी कम, ये देखिए friend, third four row back side से मैं इस तरीके से फो सारे फंदे उल्टे उल्टे बिन लूँगी और जिस फंदे में मैंने एक के पांच फंदे बढ़ाए हैं उसको मैं पाँच का एक कर दूँगी इस तरीके से।
one, two,
ये देखिए, ये ये देखिए एक का पाँच कर दूँगी, एक पांच फंदों का एक फंदा कर दूँगी इस तरीके से।
one, two,
ये देखिए
one,
इस तरीके से ये भी कर दिया है। यहाँ पे भी मैं एक का पांच फंदा, पांच फंदों का एक फंदा कर दूँगी। ये देखिए इस तरीके से बैक साइड से इनको मैं इस तरीके से बंद कर दूँगी। हमें ध्यान देना है फंदे हमारे कम नहीं होने चाहिए। देखिए उसके बगल पे उल्टा फंदा है, उसको मैं इसी तरीके से बिनते जाऊंगी और फंदे उल्टे उल्टे बिन लूँगी इस तरीके से। फोर रो बैक साइड से, फाइव रो फ्रंट साइड से। देखिए friend, five row front side से
one, two,
ये मेरे अष्टा फंदा हैं, तो इनको मैं ऐसे ही बिन लूँगी उल्टे और सीधे। ये देखिए अब मेरा एक यहाँ पे बन गया, इसके बीच में एक उल्टा है, सीधे पे मैंने गुच्छा निकाल लिया। अब एक उल्टा रहेगा, इधर पे मैं एक, एक और फंदे का पांच फंदे बढ़ाऊंगी इस तरीके से। देखिए मैंने पांच फंदे बढ़ा दिए हैं और उल्टे वाले को सिर्फ उल्टा बिन लूँगी और जिस पे बढ़ा दिए हैं उसको सीधा बिन लूँगी इस तरीके से। ये देखिए ये सीधा बिन लिया, उल्टे को उल्टा, और जिस पे फंदा, जिस पे एक फंदे का पांच फंदा गुच्छा बना लिया है उसको मैं सीधा ही बिन लूँगी। ये देखिए एक इस तरफ बढ़ाया तो एक, एक इस तरफ बनाया है तो एक इस तरफ बनाऊंगी, तो मेरे पांच गुच्छे हो गए। मतलब इस तरीके देखिए one two three four five और एक उल्टा। लास्ट में मेरे one two three four, four फंदे बचे हैं। इन फोर फंदों को भी मैं इस तरीके से बिन लूँगी।
ये देखिए, मेरे यहाँ पे one two three four five five गुच्छे बन गए हैं इस तरीके से। फाइव रो और six रो को भी मैं इस तरीके से उल्टा उल्टा बिन लूँगी और जो पांच फंदे हैं उनको एक कर दूँगी इस तरीके से।
One two
ये देखिए, ये पांच फंदों का एक कर दूँगी इस तरीके से।
one one two three four five six seven eight
ये देखिए, पांच फंदों का एक कर दिया है।
one two
ये ये पूरा हो गया। अब मैं सेवन रो पे आ गई हूँ, मैंने गुच्छे बना लिए हैं। सेवन रो में अब मैं इस गुच्छे के बगल पे इस तरीके से फंदा धागा आगे रखना है और एक फंदा बढ़ा देना है और जो ये उल्टे को उल्टा बिन लेना है और सीधे को सीधा बिन लेना है। यहाँ तक, कहाँ तक, इन इन तीन फंदों को मैंने सीधा उल्टा सीधा बिन लिया है। अब जो मेरे ये फंदे के बीच में ये सीधे फंदे उल्टे फंदे हैं, इस तरीके से मैं इन फंदों को दो का एक कर दूंगी। इस तरीके से मैंने इनको दो का एक कर दिया है। ये देखिए, इन फंदों को मैंने दो का एक कर लिया है इस तरीके से। अब इस तरीके से ये सीधे फंदे को बिनूंगी, वन टू थ्री, ये थ्री फंदे बिन लिया है और यहाँ पे भी एक जाली बढ़ा दूंगी इस तरीके से। ये देखिए, मैंने यहाँ पे भी एक जाली बढ़ा ली है और एट रो बैक साइड से उसको भी मैं पूरी रो उल्टी उल्टी बिन लूँगी। एट रो बैक साइड से पूरी रो मैं उल्टी उल्टी बिन लूँगी इस तरीके से। नाइन रो, नाइन रो में देखिए यहाँ पे हमारा एक फंदा कम हुआ था तो यहाँ बढ़ गया। अब इस फंदे को हम सीधा बिन लेंगे, फिर एक यहाँ पे एक फंदा और बढ़ा देंगे इस तरीके से, फिर एक उल्टा, और इस सीधे फंदे को यहाँ पे इस तरीके से, इस बीच के फंदे को हमें कुछ नहीं करना है, इसके ये दो बगल के फंदों को एक कर दिए हैं और जो यहाँ पे दो का एक हुआ है वो यहाँ बढ़ चुका है इस तरीके से। और अब उल्टा फंदा है, वन टू, अब हमारे सिर्फ टू फंदे रहे। फिर यहाँ पे हमारी एक जाली और बढ़ेगी इस तरीके से, धागा आगे करेंगे और एक जाली बढ़ाएंगे। जो फंदे हमारे यहाँ से घटते जा रहे हैं वो फंदे हमारे यहाँ बढ़ जा रहे हैं इस तरीके से। बैक साइड से हमें पूरी उल्टी उल्टी बिन लेनी है।
देखिए बैक साइड से कुछ नहीं करना है, बैक साइड से पूरी रो उल्टी उल्टी बिन लेनी है। अलेवन रो भी हम इस तरीके से जाली बढ़ा लेंगे। ये देखिए, और इस फंदे को और इस फंदे को लेके दो का एक कर देंगे और ये जो बीच का फंदा है इस फंदे में इस तरीके से इसका इस तरीके से कर देंगे। इस तरीके से सीधे फंदे को इस तरीके से बढ़ा लेंगे और जो ये सीधे फंदे हैं उनको सीधा सीधा बिन लेंगे इस तरीके से। थर्टीन रो इस तरीके से, ये देखिए लास्ट बचा है सीधा फंदा, इसको भी इस तरीके से दो का ये किया, ये दो का एक किया और बीच वाले फंदे को इस तरीके से उठाएंगे और ये जो एक दो का एक करके फंदा है इसको इसके ऊपर इस तरीके से डाल देंगे। ये देखिए, और यहाँ पे फिर एक जाली और बढ़ा देंगे। ये देखिए, और इन फंदों को सीधे सीधे बिन लेंगे इस तरीके से। फोर्टीन रो बैक साइड से, फोर्टीन रो बैक साइड से पूरी रो उल्टी उल्टी बिन लेंगे इस तरीके से। ये फोर्टीन रो की डिजाइन है। फोर्टीन रो बैक साइड से इस तरीके से पूरी रो उल्टी उल्टी बना लेंगे। बहुत ही ब्यूटीफुल और इजी डिजाइन है। आप इसकी पट्टी भी बना सकते हैं और पूरी बॉर्डर पे भी डाल सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगती है। इस तरीके से पूरी रो उल्टी उल्टी बिन लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से गुच्छेदार डिजाइन बन के आती है। देखिए कुछ इस तरीके की दिखती है, बहुत ही सुंदर लगती है। आपको ये वीडियो पसंद, फ्रंट साइड से कुछ इस तरीके से, बैक साइड से कुछ इस तरीके की दिखती है। और आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you friend.